हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture videos लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे 10th स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का एक और न्यू चैप्टर, फ्रेश एंड बेहतरीन चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है दोस्तों, नाम सुन के मजा आ जाएगा, नाम है chapter number 7 sports and history. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 1 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, नाम सुन के तो आपको शायद मजा आ गया होगा, क्योंकि ये चैप्टर है स्पोर्ट्स के बारे में। और यार हम जो लड़के लोग होते हैं ना यार, स्पोर्ट्स के बारे में बड़े क्रेज होते हैं, क्रेजी होते हैं, ठीक है ना। मुझे ऐसा लगता है कि आजकल लड़कियां भी काफी ज्यादा स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हो गई हैं, स्पोर्ट्स उनको देखना पसंद है, खासकर क्रिकेट वगैरह मैच तो देखते ही होंगे यार ऑब्वियसली। वर्ल्ड कप भी अभी जस्ट खत्म हुआ, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया जीत गई, congratulation to the team. But हमारी इंडिया ने भी बहुत अच्छा खेला, लेकिन कोई बात नहीं यार, लक कभी कभी साथ नहीं देता है, कोई बात नहीं, लेकिन अच्छा खेला, कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं स्पोर्ट्स के बारे में, लेकिन स्पोर्ट्स के बारे में हम हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू बात करेंगे, क्योंकि ये चैप्टर हमें हिस्ट्री के बारे में बताएगा। और हिस्ट्री मतलब कहीं ना कहीं जहां हिस्ट्री होती है वहां पे प्रेजेंट भी होती है। तो हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग देखेंगे कि स्पोर्ट्स की शुरुआत कैसी हुई, स्पोर्ट्स क्यों खेलना चाहिए और स्पोर्ट्स क्या-क्या थे, अलग-अलग गेम्स पहले के जमाने में कौन-कौन से थे जो लोग खेलते थे। हमारे टाइम में भी ऐसे बहुत सारे गेम्स जो है वो खेलते थे, शायद आप लोग नहीं खेलते होंगे इस टाइम में। तो हम वो सब चीज चर्चा कर रहे होंगे। अब बहुत मजेदार लेक्चर होने वाला है, चैप्टर पूरा मजेदार है, हमारे साथ आप बस जुड़े रहना और कंटिन्यूअसली पढ़ाई करते रहना। आप प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो कि प्लेलिस्ट में आपके बाकी के जो सब्जेक्ट्स है वो पूरे कंप्लीट है, जैसे कि पूरा का पूरा साइंस कंप्लीट है, मैथ्स पूरा कंप्लीट है, पूरा का पूरा हिस्ट्री ऑलमोस्ट, मतलब देखा देखा जाए तो हम सातवें चैप्टर पे आ चुके हैं, तो हिस्ट्री भी कंप्लीट हो जाएगा कुछ ही टाइम में, ज्योग्राफी भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा, पॉलिटिकल साइंस भी कंप्लीट हो जाएगा, इंग्लिश ग्रामर ऑलरेडी हमने डाला हुआ है प्लेलिस्ट में। तो आपको किस बात की देरी है, प्लेलिस्ट में जाओ, पूरा अरेंज करके रखा हुआ है हमने, पूरा स्टैंडर्ड के हिसाब से, सब्जेक्ट के हिसाब से, लेक्चर के हिसाब से पूरा अपडेट है। जाओ पढ़ाई करो अच्छे से, बोर्ड एग्जामिनेशन है दोस्तों, टॉप करना है, ये चीज ध्यान दिमाग में रखो और कंसेप्चुअल नॉलेज जितना हो सके उतना गेन करो, ठीक है। और साथ ही में अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, मेरा आईडी ये है, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप फॉलो करोगे तो हमारी एक फैमिली स्ट्रांग हो जाएगी इंस्टाग्राम पे भी, तो वहां पे भी आप कर सकते हो। और दूसरी बात यह है कि हम वहां पे बीच-बीच में लाइव इंटरेक्शन करते हैं, वहां पे आप हमसे फेस टू फेस जुड़ सकते हो, हमसे बातें कर सकते हो। दूसरा, हमारे जो दो बाकी के चैनल्स है, चैनल नंबर 2 जे आर टॉक्स, जिसमें हम आपके लिए करियर गाइडेंस और मोटिवेशनल वीडियो डालते हो, बहुत जरूरी है आपके लिए करियर गाइडेंस, तो जाके चेकआउट कर लेना, ये चैनल को पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और तीसरा तो आप जानते ही हो जे आर व्लॉग्स, ब्लॉगिंग चैनल है मेरा, अगर आप सपोर्ट करोगे तो काफी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो प्लीज विजिट करना चैनल को और सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं sports and History. अब हिस्ट्री के बारे में बात करूं स्पोर्ट्स में, तो देखो हम लोग सबसे पहले स्पोर्ट्स क्यों खेलना चाहिए ये आपको एक मतलब समझना पड़ेगा, एक रीजन समझना पड़ेगा। तो देखो हम कोई भी काम करते हैं अपने लाइफ में, जैसे कि मैं आपको अभी टीच कर रहा हूं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं अपने लाइफ में काम कर रहा हूं, लेकिन अगर मैं इसके अलावा कुछ और काम ना करूं तो मुझे फ्रस्ट्रेशन हो जाएगा। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर मैं सिर्फ और सिर्फ पूरे दिन भर आपके लिए वीडियोस बनाता हूँ, वैसे तो मैं बनाता ही हूँ, तो लेकिन मैं पूरा दिन में अगर कंटिन्यूअसली मैं वीडियोस बना रहा हूँ, बना रहा हूँ, बना रहा हूँ, बना रहा हूँ, एंड उसके बाद मैंने अपने एंटरटेनमेंट के लिए कुछ काम नहीं किया या फिर मैंने कुछ स्पोर्ट्स नहीं किया, तो मेरा जो दिमाग है ना वो थोड़ा थक जाएगा, मेरे दिमाग में डिप्रेशन आ जाएगा, स्ट्रेस आ जाएगा, फ्रस्ट्रेशन आएगा। तो टू ओवरकम दैट थिंग हमें स्पोर्ट्स खेलना बहुत ज्यादा जरूरी है, चाहे वो हम बचपन की बात करें, चाहे हम लोग एक मिडल एज की बात करें। तो बेसिकली होता क्या है स्पोर्ट्स, तो normally sports is nothing but human instinct. Sports जो है हमारा, वो हमारा एक तरीके से ह्यूमन इंस्टिंक्ट है, यानी ह्यूमन इंस्टिंक्ट की अगर बात करें, यानी कि हमारे अंदर वो जो चीज है वो बहुत पहले से ही आती है। ह्यूमन इंस्टिंक्ट बात करूं या फिर ह्यूमन नेचर है हमारा, हमारे नेचर में ही छुपा हुआ है गेम खेलना। हम हर तरीके में हर चीज में एक गेम कुछ ना कुछ ढूंढ लेते हैं अलग-अलग तरीके से। और नॉर्मली अगर बात करें तो हिस्ट्री जो स्पोर्ट्स है इसकी शुरुआत अगर हुई थी तो ये मैनकाइंड की वजह से ही हुई है। पहले के जमाने में जो लोग आए थे, यानी कि जो स्टोनेज मैन जो बोलते थे, वो भी क्या थे, हंटिंग करते थे, शिकार करते थे। शिकार करना भी एक तरीके का स्पोर्ट्स ही है ना। नॉर्मली आपने देखा होगा ना, शिकार करते थे, जानवरों को मार के खाते थे, भाला फेंक के मारते थे, कुछ चीजें खुद ही बना लेते थे, यानी हथियार खुद बनाते थे, पत्थर से शेप दे के बनाते थे, ठीक है ना, भाला वगैरह बनाते थे। तो ये सब चीज क्या है उनके लिए, वो ये चीज स्पोर्ट्स ही है ना एक तरीके से, जिसके वजह से उनकी लाइफ भी बच रही है, वो लोगों को खाना भी मिल रहा है और उनको एंटरटेनमेंट भी हो रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें स्पोर्ट्स की शुरुआत जो थी ना, वो बहुत पहले ही हो चुकी थी। जब हमारे, हम लोग जब एंसेस्टर्स में जब हम लोग बंदर हुआ करते थे, या फिर हम आदि मानव, स्टोनेज, स्टोनेज मैन बोलते हैं ना, आदि मानव, निएंडरथल मैन, होमोसेपियन, फिर होमोसेपियन का सेपियन बने हम लोग इंसान। तो उसके पहले तक हम शिकार वगैरह करते थे या फिर जो भी चीज करते थे एंशिएंट पीपल, वो एक तरीके से गेम ही था, गेम से कम नहीं था, जिससे हमें अलग-अलग एंटरटेनमेंट भी होता था। और साथ ही में हम लोग बहुत ही अलग-अलग टाइप के गेम्स आज के डेट में भी खेलते हैं, जैसे कि क्रिकेट, वॉलीबॉल, ठीक है ना, फुटबॉल, ये सब तो गेम्स खेलते हैं, आगे हम चर्चा करेंगे। लेकिन उस जमाने में भी बहुत सारे ऐसे गेम्स थे, रेसलिंग, कुश्ती वगैरह, कुश्ती वगैरह भी लोग खेलते थे। हमारे जमाने में अगर बात करें लगभग दो सौ साल, तीन सौ साल पहले से ही लोग कुश्ती लड़ते होंगे, ये गेम कोई नया नहीं आया। जैसे क्रिकेट अभी दो सौ साल पुराना ही गेम है ना, डेढ़ सौ, दो सौ साल पुराना गेम है क्रिकेट, फुटबॉल है, वैसे ही ये सब रेसलिंग वगैरह जो था ना वो बहुत पुराना गेम है। लूडो, डाइस, गोटी खेलते थे ना, गोटी, उस प्रकार का, लेकिन थोड़ा सा टेक्निक अलग था। आज जो लूडो है वो थोड़ा सा अलग है, पहले का लूडो थोड़ा अलग होता था। तो इस प्रकार का हो गया। फिर घोड़े का रेस हो गया, ठीक है ना, घोड़ा के बैठ के घोड़े का रेस होता था, राजा महाराजा के जमाने से यार घोड़े का रेस होते आ रहा है, ठीक है ना, डॉग का रेस, फिर चेस खेलना, शतरंज जिसको बोलते हैं शतरंज, तो चेस खेलना। तो आज भले ही रूल्स एंड रेगुलेशन थोड़े अलग होंगे, लेकिन उस जमाने में ये सब चीज होता। पासा फेंकना, डाइस, आपने देखा होगा ना कृष्ण भगवान के टाइम में, जब महाभारत के टाइम में वो, वो लोग डाइस खेल रहे थे उस टाइम पे, तभी ये हुआ था ना, जो महाभारत के एक्चुअल में वजह जो थी, ठीक है ना, द्रौपदी का चीरहरण जो हुआ था, तो नॉर्मली उसी वजह से हुआ था, डाइस खेलने के वजह से। तो ये सब चीजें, यानी हमें एक चीज क्या पता चलती है दोस्तों इससे कि स्पोर्ट्स जो था वो आज शुरू नहीं हुआ है हमारे एंटरटेनमेंट के लिए, ये बहुत पहले से था, जब से मैनकाइंड है, जब से दुनिया शुरू हुई है, चाहे वो भगवान की दुनिया क्यों ना हो, ठीक है ना। भगवान की दुनिया में भी लोग तीर कमान थे, तीर कमान से खेलते थे, घोड़ा गाड़ी का रेस होता था, ये सब चीज। तो यानी कि भगवान के टाइम से ही जो हमारा सतयुग था, आज हमारा कलयुग चल रहा है, तो सतयुग से ही ये सब चीजें चलती आ रही है, यानी जब से इंसानियत है तब से हमारे स्पोर्ट्स है और उसी चीज का हिस्ट्री हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि ये जो स्पोर्ट्स है इसका इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों जरूरी है हमारे लिए स्पोर्ट्स, ठीक है ना। अब आप कोई स्पोर्ट्स प्लेयर को जाकर पूछे, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो स्पोर्ट्स में बहुत अच्छे होंगे, कोई क्रिकेट खेलता होगा, कोई फुटबॉल, वॉलीबॉल, कोई इंडोर गेम खेलता होगा, कोई आउटडोर गेम खेलता होगा, ठीक है। लेकिन आप सभी को अगर मैं क्वेश्चन पूछूँगा इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों खेलते हो, तो आप बोलोगे सर मजा आता है खेलने में। लेकिन मजा से ज्यादा एक चीज ये है कि जब आप वो चीज करते हो, स्पोर्ट्स खेलते हो, तो आपको एक अलग सा खुशी मिलता है एंड वो अलग सा खुशी क्या होता है आपके लिए बहुत ही बेहतरीन होता है। जैसे कुछ लोग होते हैं जिनको पढ़ाई करके बहुत खुशी मिलती है, सुकून मिलता है। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिसको पढ़ाई में ज्यादा मन नहीं लगता है, बस वो नॉर्मल पढ़ाई करते हैं, लेकिन वो कुछ और काम करते हैं तो उनको बहुत खुशी होती है। तो यही चीज इंसान को डिफरेंट बनाता है एक दूसरे से, और ये होना भी चाहिए। सब इंसान सेम रहेंगे, सब इंसान इक्वल रहेंगे तो वैल्यू खत्म हो जाएगा हर चीज का। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर हर, हर इंसान दुनिया में हर इंसान अमीर बन जाएगा तो लोग गरीब नहीं रहेंगे, तो गरीब का कोई इज्जत नहीं करेगा, पैसे का कोई वैल्यू नहीं करेगा, कोई इज्जत नहीं करेगा, कोई सपने नहीं देखेगा बड़े-बड़े कि मुझे ये बनना है, ठीक है ना। तो इसीलिए बैलेंस बहुत जरूरी है, अमीर होना भी जरूरी है, मीडियम लेवल पे होना भी जरूरी है और गरीब होना भी जरूरी है। तो तीनों का कहीं ना कहीं मिला के ही ये संसार, ये जो दुनिया है वो चल रही है। उसी प्रकार ये जो स्पोर्ट्स है दोस्तों, ये हमारे लिए उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे हम लोग को क्या मिलता है, एक रिलीफ मिलता है, स्ट्रेस बूस्ट होता है, डिप्रेशन दूर होता है, एंजाइटी दूर होता है और ये सब चीजें जो है वो अलग-अलग तरीके से लोग खेलते हैं और इंफॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट करते हैं। अब जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर हम डिस्कस करेंगे तो कुछ गेम्स ऐसे होते हैं जिसको करके, जिसको खेल के हमें इंफॉर्मेशन मिलता है। जैसे कि लोग सुडोकू खेलते हैं, पजल गेम खेलते हैं, माइंड गेम्स खेलते हैं, वर्ड्स फॉर्मेशन गेम खेलते हैं। आज के डेट की बात कर रहा हूं। तो ये सब चीज से हमारे इंफॉर्मेशन भी क्लियर होते हैं हमें। तो कहीं ना कहीं अगर बात किया जाए कि स्पोर्ट्स का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, ये हमें इससे पता चल जाता है, इंपॉर्टेंस ऑफ स्पोर्ट्स। समझ में आया दोस्तों, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा कि हमारे लिए स्पोर्ट्स करना और स्पोर्ट्स खेलना कितना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि हम इससे एक तरीके से बहुत ही फायदे में रहते हैं और हमें खेलना चाहिए। और एक और बहुत ही अच्छा चीज है दोस्तों कि हम जब फिजिकल कोई स्पोर्ट्स खेलते हैं तो हमारा जो है एक्सरसाइज हो जाता है। और एक्सरसाइज भी क्या होता है दोस्तों, दो तरीके से होता है। एक तो हमारा एक्सरसाइज जो होता है वो फिजिकली भी हो जाता है, यानी कि अगर हम कुश्ती खेल रहे हैं, कुछ बाहर के आउटडोर गेम खेल रहे हैं तो हमारा एक्सरसाइज फिजिकली भी हो जाता है। और अगर हम लोग कुछ माइंड गेम्स खेल रहे हैं तो हमारा जो है मेंटली एक्सरसाइज भी हो जाता है। जैसे कि हम लोग कोई पजल सॉल्व करते हैं, रूबिक क्यूब खेलते हैं, कुछ ऐसा चीज करते हैं तो हमारा दिमाग खुल जाता है। तो इसीलिए स्पोर्ट्स करना, अलग-अलग लेवल में स्पोर्ट्स खेलना, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज के डेट में और पहले भी था। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ, जो कि है दोस्तों टाइप्स ऑफ गेम्स। अब कौन-कौन से टाइप के गेम होते हैं, टाइप्स ऑफ गेम्स की अगर मैं बात करूं, there were so many different different types of games, but इसके दो मेन कैटेगरी है। कौन सा पहला कैटेगरी है? पहले कैटेगरी को मैं नाम दूंगा दोस्तों इंडोर गेम्स, यानी कि घर के अंदर या फिर एक चार दीवारी के अंदर खेले जाने वाला गेम्स को हम लोग इंडोर गेम्स बोलते हैं। और एक दूसरा गेम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों आउटडोर गेम्स, यानी कि जो हम लोग बाहर मैदान में, फील्ड में, कहीं पे भी खुली जगह पे खेल सकते हैं। तो ये जो दो है वो मेन दो टाइप के गेम्स है, indoor games and outdoor game. तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे इंडोर गेम के बारे में। तो इंडोर गेम क्या है?
अगर हम नॉर्मल तरीके से देखें तो indoor game is a type of game which we can play inside a house, which we can play inside the walls, या फिर एक पर्टिकुलर जगह ऐसा है जो लिमिटेड है, ओपन नहीं है, लिमिटेड है, तो उस चीज में खेले जाने वाले गेम्स को हम लोग इंडोर गेम्स बोलते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे चेस हो गया। अब मुझे लिखने की तो जरूरत नहीं, आप सभी जानते हैं इंडोर गेम्स आउटडोर के बारे में, तो मैं लिखूंगा नहीं दोस्तों, टाइम वेस्ट होगा फालतू में लिखने में, तो आप लोग सब जानते हैं, मैं मुंह से बोल दूंगा, अगर आप नोट्स बनाते हो मेरे बोलने के वजह से तो आप उसको लिख भी सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे इंडोर गेम्स है, चेस हो गया, फिर आप देखोगे तो बैडमिंटन हो गया, it is also a indoor game जो लोग खेलते हैं। फिर चेस के अलावा एक बहुत सारे कॉमन गेम है, जैसे कि कैरम बोर्ड आप खेल लेते हो, कैरम्स खेल लेते हो, ठीक है ना, डाइस खेल लेते हो, पासा फेंकना, डाइस हो गया। तो ये सब कुछ गेम है जो नॉर्मली हम घर बैठे बैठे खेल सकते हैं। लेकिन एक बहुत सारे पुराने पुराने गेम से कुछ नाम यहाँ पे मैं मेंशन करूंगा, जो पुराने नाम होंगे वो मैं लिखूंगा ताकि आप लोग को याद रहेगा। नए वाले गेम्स तो आप सब जानते ही हो। तो कुछ पुराने बहुत सारे गेम है। एक गेम था बहुत फेमस जिसका नाम था यहाँ पे कच कावड़िया, ठीक है ना, कच कावड़िया, और इसको चौक बारा भी बोला जाता था, कच कावड़िया, ठीक है, कच कावड़िया, और या फिर इसको एक और नाम से जाना जाता था चौक बारा, ठीक है ना। ये कुछ इंपॉर्टेंट और फेमस गेम थे पुराने जमाने के, चौक बारा, ठीक है ना, जो कि आज के डेट में इस चीज का जो नाम है ना, आप, आप मैं बताऊंगा ना तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, तो इसको लूडो कहा जाता है, इंडियन लूडो, ठीक है ना। तो चौक बारह यानी कि चौखट रहेगा स्क्वायर शेप में, उसमें गेम्स खेलते थे, डाइस होते थे उसमें। तो कच कावड़िया जिसमें गोटी से खेलते थे, पत्थर के गोटी बनाते थे उससे खेलते थे, चौक बारह हो गया। तो it is nothing but the Indian ludo, जो कि बहुत ज्यादा पॉपुलर था इंडिया में उस जमाने में। ये सब चीज पुराने जमाने की मैं बात कर रहा हूँ। और बहुत सारे ऐसे गेम थे जैसे कि सागर गोटे, ठीक है ना, तो सागर गोटे हो गया, ये सब ना जो बीज होते थे ना, कुछ फ्रूट्स के बीज हो गए, बेर के बीज हो गए, तो वो बीज से खेलते थे, या फिर छोटे छोटे गिट्टी होते हैं ना, गिट्टी पत्थर, उससे खेलते हैं। और खासकर आपने देखा होगा लड़कियां ऐसा खेलती है, वो पहले के जमाने में खेलती थी, आज पता नहीं खेलती है कि नहीं, हमारे जमाने में लोग खेलते थे ऐसा छोटे छोटे पत्थर ऐसा चार पांच लेने का, उसको उछालने का, यहाँ पे लेने का, फिर उछाल के कैच लेने का, तो वैसे सागर गोटे बोलते हैं उसको, ठीक है ना। तो ऐसे पत्थरों से खेला जाता है और मोस्टली गर्ल्स वगैरह ये गेम्स काफी ज्यादा खेलते थे। फिर एक और काफी फेमस गेम था जिसका नाम था बटुकली, बटुकली गेम था, ये भी शायद आपने सुना होगा, ठीक है ना, बटुकली, बटुकली गेम था। तो इसमें भी मोस्टली लड़कियां ये गेम्स जो है वो खेलती थी, जो कि प्लेइंग हाउस भी बोलते थे ये गेम को, और इसको यूजुअली घर के अंदर ही खेला जाता था, और ये भी गर्ल्स खेला करती थी, और बहुत सारे ऐसे फैमिली मेंबर्स भी इन्वॉल्व होते थे इसके अंदर खेलने के लिए, ठीक है ना। और फिर साथ में गुड्डे गुड़िया का खेल, ये तो आपने सुना ही होगा। तो गुड्डे गुड़िया यानी एक गुड्डा रहेगा, एक गुड्डी रहेगी, दोनों की शादी कराओ, जिसको मॉक मैरिज भी कहा जाता था। ये बहुत ज्यादा फेमस है, हमारे टाइम में बहुत ज्यादा फेमस था, ठीक है ना। आपने देखा होगा कि एक एक साइड लड़के वाले बनते हैं, एक साइड लड़की वाले बनते हैं, मतलब नाटक होता है, मतलब मॉक मैरिज मतलब नाटक वाला मैरिज, यानी कि एक इंसान रहेगा, उसको उसके हाथ में गुड्डा रहेगा, गुड्डा मतलब एक लड़का रहेगा, मेल, ठीक है ना, असली नहीं, गुड्डा मतलब टॉय, टॉय रहेगा उसके हाथ में, दूसरे के हाथ में गुड़िया रहेगी, तो दोनों की शादी रचाएंगे, लड़के वाले लड़की वाले, ऐसा मतलब बहुत अलग तरीके का गेम होता था और इसमें बहुत मजा आता था। क्योंकि देखो ये सब मेरे को बोलते हुए हंसी की बात है, क्योंकि मुझे ना अपनी फ्लैशबैक याद आ गई, मतलब हम जब बचपन में बहुत छोटे थे, मतलब बहुत छोटे मतलब like below the third fourth standard, तो ये सब गेम्स काफी ज्यादा फेमस थे वो टाइम पे लोग खेलते थे। कि उस टाइम पे कुछ ऐसे गेम्स नहीं हुआ करते थे जो बेसिकली क्या होते थे, अगर आप मैं बताऊं तो कुछ गेम्स ऐसे होते थे ना, आ, लूडो खेलना वगैरह जो है बहुत बहुत रेयरली किसी के पास होता था लूडो वगैरह। लेकिन ये जो गिट्टी उछालने वाला गेम, ये ये ऐसे वाले गेम्स, मॉक मैरिज वाला, गुड्डा गुड़िया वाला, खाना, नकली खाना बनाना, वो ऐसा नकली गैस सिलेंडर रहता था, नकली स्टोव रहता था, उसके ऊपर नकली खाना बनाओ, तो ये मुझे बचपन की मुझे याद दिला दिया, इसके लिए मुझे चेहरे पे आपको हंसी दिख रही होगी। लेकिन कहीं ना कहीं ये सब चीज जो है वो होती थी। और आज के डेट में आप लोग लकी हो कि शायद आपके हाथ में फोन है, बहुत सारी चीजें, लेकिन यार ये सब चीज का भी अलग मजा था। तो ये तो चलो हमारे जमाने के बहुत पहले से चलता था, हम जो है हम तो लास्ट जनरेशन थे ये सब खेलने वाले। आप हमारे बाद जो जनरेशन आया वो सबके हाथ में तो फोन वगैरह आ गया, स्मार्टफोन वगैरह आ गया, लेकिन वो सब चीजें होता था, गुड्डा गुड़िया का खेल होता था, ठीक है ना। और फैमिली सेलिब्रेशन जब भी होते थे तो इस प्रकार ये सब चीजें करी जाती थी, ये सब चीज इंडोर गेम्स के अंदर। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा इंडोर गेम्स क्या है और कौन-कौन से पुराने हिस्टोरिकल गेम्स होते थे ये जो खेले जाते थे। अब हम थोड़ा चर्चा करेंगे आउटडोर गेम्स के बारे में। तो आउटडोर गेम्स भी अगर हम बात करें तो बहुत सारे ऐसे आउटडोर गेम्स है जो आज भी खेले जाते हैं और बहुत पहले से खेले जा रहे थे। तो आउटडोर गेम्स में जनरली अगर बात किया जाए तो इसमें भी टू टाइप्स होते हैं, ठीक है ना। आउटडोर गेम में भी दो टाइप के गेम्स होते थे। एक होता था हमारा आउटडोर गेम जो इंडियन होता था, यानी कि जो हमने बनाया हुआ है, तो इंडियन गेम्स। आउटडोर में भी अगर बात करें इंडोर गेम्स होते, इंडियन गेम्स होते थे। आउटडोर में बाहर खेले जाने वाले गेम्स में एक इंडियन ने बनाए हुए गेम्स यानी इंडियन गेम्स, और दूसरा बाहर देश के लोगों ने बनाए हुए गेम जिसको हम लोग इंटरनेशनल गेम्स कहते थे, ठीक है। तो Indian games and international games, तो ये दो टाइप के आउटडोर गेम होते थे। तो इसमें अगर हम बात करें जैसे कि एग्जांपल के तौर पे इंडियन गेम्स क्या क्या हो गया, खो खो आपने नाम सुना होगा, खो खो, कबड्डी, लंगड़ी। लंगड़ी पता है ना, बहुत मजा आता था खेलने में, बचपन में हमने बहुत खेला है। तो एक पैर उठाने का और ऐसा एक पैर पे भाग भाग के दूसरे को पकड़ने का, जैसे हम लोग बचपन में पकड़ा पकड़ी खेलते थे। तो ये सब कुछ गेम्स है जो हमने बनाया हुआ है, यानी इंडियन लोगों ने बनाया हुआ है, करेक्ट है, आपको पता होगा। तो ये जो गेम्स है ना, ये हमें क्या बताता है कि कहीं ना कहीं हमारी जो संस्कृति थी, हमारी जो इंडियन वैल्यूज थे, इसके वजह से हमने खुद ही गेम्स इन्वेंट कर लिया और हम उसको खेलते थे और मजा करते थे, और यही सब चीजें जो है इंडियन गेम्स में होती थी। तो उम्मीद करता हूँ ये याद, याद रखोगे आप कि आउटडोर गेम में इंडियन गेम्स कौन सा है, बाहर खेलने जाने वाला इंडियन गेम्स खो खो, लंगड़ी, कबड्डी, ये सब जो है हम बहुत ज्यादा खेलते थे, ठीक है। लेकिन जो एक इंडियन गेम्स होते थे ना, और भी अलग तरीके से होते थे, जो मैं बताऊंगा आपको। गोटी खेला है? गोटी नॉर्मली हम बचपन में ऐसा गोटी खेलते थे, ऐसा मार्बल्स होते थे गोल गोल, आज भी होते हैं, लेकिन आज के डेट में मुझे लगता नहीं कोई कोई खेलता है। तो हम जब छोटे थे ना दोस्तों, हम मार्बल्स बहुत खेलते थे, क्योंकि वो टाइम पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत ज्यादा टेलीविजन हम नहीं देख पाते थे या फिर कोई सीरियल वगैरह इतना खास आता नहीं था। और दूसरी बात ये था दोस्तों कि बहुत ज्यादा स्मार्टफोन वगैरह की फैसिलिटीज थी नहीं, गिने चुने के पास वो छोटा वाला फोन होता था जिससे हम लोग फोन पे बात कर लेते थे, लेकिन ज्यादातर ये सब गेम होता था। और ये मैं मेरी बात कर रहा हूँ, यानी हमारे जनरेशन की बात कर रहा हूँ, लेकिन हमारे पहले भी बहुत सारे जनरेशन लोगों ने गोटी खेल खेल के बड़े हुए। तो मार्बल खेलना, गोटी खेलना, फिर वो भौरा, भौरा लट्टू बोलते हैं ना, टॉप टॉप भौरा, ठीक है, तो भौरा नचाना, ठीक है। तो ये सब कुछ गेम्स होते थे जो इंडिया ने डिस्कवर किए, जो बाहर खेले जाने वाले गेम है। आप कहीं जाओ ढूंढो, कहीं कहीं मिलेगा क्या बाहर देश में कोई गोटी खेलता हुआ दिखेगा? इमेजिन करो कि कोई अंग्रेज बैठ के गोटी खेल रहा है, कितना हंसी आएगा बोलने में। तो ये सब चीज आप इमेजिन कर सकते हो यार कि कितना मतलब हमारे जो गेम्स होते हैं कितने फनी गेम्स होते हैं और कितना एंटरटेनमेंट होते हैं। हम लोग तो दिन भर दिन भर पूरा गोटी खेल, जैसे आप लोग के एज के जब मैं था उस टाइम पे, आप लोग का एज तो चलो बड़ा हो गया अभी टेंथ के हो, जब मैं थर्ड फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड तक रहा हूँ ना, उस टाइम पे हम लोग गोटी भौरा बहुत खेले हुए हैं, ठीक है ना, बहुत खेल के बड़े हुए हैं। फिर साथ ही में एक और बहुत फेमस गेम है जिसका नाम है गिल्ली डंडा, ठीक है, इसको मैं लिखूंगा क्योंकि गिल्ली डंडा को एक और बहुत ही बेहतरीन नाम से जाना जाता है, तो गिल्ली डंडा को विट्टी डंडू कहा जाता है, ठीक है ना। कहाँ लिखूं, यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है, गिल्ली डंडा आप जानते होंगे, गिल्ली डंडा जिसको विट्टी डंडू, विट्टी डंडू के नाम से काफी ज्यादा जाना जाता है, विट्टी डंडू करके, विट्टी डंडू मतलब गिल्ली डंडा। तो आपको पता है एक डंडा होता है, गिल्ली होती है, उसको ऐसा उछाल के ऐसा मारना होता है, ठीक है। तो वो सब वो, वो सब टाइप के भी गेम्स है, मतलब एक तरीके से इसको ना, ये गिल्ली डंडा को ना इंडियन क्रिकेट कहा जाता है। क्रिकेट जो गेम है उसको इंग्लैंड ने डिस्कवर किया था, ब्रिटिशर्स ने डिस्कवर किया था, आपको पता होगा, लेकिन ये गिल्ली डंडा हमारा था, तो लगभग सिमिलर ही है, इसके लिए शायद क्रिकेट खेलना ज्यादा पसंद करते हैं हम इंडियंस लोग, सिमिलर ही है लगभग गिल्ली डंडा से, ठीक है। तो भौरा हो गया, फुगड़ी हो गया, फुगड़ी तो आपको पता ही है, यानी कि खासकर लड़कियां लोग ज्यादा खेलते हैं फुगड़ी, यानी कि एक लड़की ऐसी रहेगी और क्रॉस करके हाथ को, अपने हाथ को दूसरे लड़की के हाथ में पकड़ने का और गोल गोल घूमने का, बहुत मजा आता है फुगड़ी खेलना। ये आपको पता होगा शायद, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लड़कियां अगर देख रही है तो उनको पता होगा, तो फुगड़ी खेलना हो गया, ठीक है ना। फिर ऐसे बहुत सारे पॉपुलर गेम्स थे जो आउटडोर तो थे, लेकिन इनका जो इन्वेंशन हुआ था ये कौन किया था, हमारे इंडियंस लोगों ने, मतलब ये सब गेम्स जो है वो इंडियन गेम्स थे। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। और फिर वैसे ही हम इंटरनेशनल गेम्स की बात करें, इंडियन गेम्स तो आपको समझ में आ गया कि क्या क्या थे, लेकिन वही अगर मैं इंटरनेशनल गेम्स की बात करूं, there are so many games जो इंटरनेशनली आए लेकिन बहुत ज्यादा फेमस हो गए। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर बात करें बैडमिंटन, तो बैडमिंटन आप खेलते होंगे, दो रैकेट होते हैं, एक, एक चिड़िया होता है, कॉक बोलते हैं उसको नॉर्मली, तो उसको ऐसा मारा फिर उधर से वो मारेगा। तो बैडमिंटन ये तो आप जानते होंगे, मतलब बच्चा बच्चा जानता है, मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है कि बैडमिंटन क्या होता है, ठीक है। तो बैडमिंटन हो गया, फिर क्रिकेट हो गया, वॉलीबॉल हो गया, फुटबॉल हो गया, ये सब कुछ गेम्स जो इंटरनेशनल लेवल पे है, हॉकी के लेवल, हॉकी जैसे गेम्स जो हो गए, तो ये सभी चीजें धीरे धीरे डेवलप किए हैं। और बहुत सारे आउटडोर गेम्स अगर हम बात करें, जैसे कि इंटरनेशनल लेवल पे आउटडोर गेम्स की अगर बात करें तो रनिंग रेस हो गया, भागा भागना, रनिंग रेस तो आपको पता ही है, तो रनिंग रेस, रिले हो गया, यानी कि बहुत लंबे लंबे दूर तक भागना, मैराथन हो गया, ये सब क्या है, जैसे आप ओलंपिक्स देखते होंगे, अगर अभी अभी रिसेंटली 2020 का ओलंपिक्स खत्म हुआ था, तो उसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे इसने मेडल्स जीता, जिसमें हमारा गोल्ड मेडल आया नीरज चोपड़ा ने, हमारे जेवेलिन थ्रो में हमें गोल्ड मेडल दिलाया, बहुत पहली बार ऐसा हुआ, तो बहुत अच्छा अच्छा चीजें भी हैं। तो ये सभी जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे क्या है, आउटडोर गेम्स है जो हम लोग बाहर खेल सकते हैं, ये सब चीज, ठीक है। 100 metre running, 200 metre running, 400 metre running, long distance marathon, ये सभी चीज जो है इस टाइप के आ जाते हैं, रिले रेसेस वगैरह जो है वो होते थे, ठीक है। फिर इसके अलावा बात करें, ठीक है, मैं लिख नहीं रहा हूं क्योंकि ये कॉमन है, ये आप लोग को पता चल जाएगा, ठीक है ना, आप ऑब्वियसली आपको पता होगा, इसके लिए मैं लिख के नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन ये सब नाम आपने सुना है ना, रनिंग रेस वगैरह लिखने की जरूरत नहीं है। तो उसके अलावा शॉर्ट पुट होता है, आपको पता है ना, एक गोल सा लोखंड का बॉल होता है, उसको ऐसा फेंकना होता है। आपने अपने स्कूल में भी, जब स्कूल में स्पोर्ट्स वगैरह होता होगा तब आपने देखा होगा, तो शॉर्ट पुट हो गया, डिस्कस थ्रो होता है, एक, एक थाली जैसा चीज होता है, उसको ऐसा डिस्कस करके थ्रो फेंकना होता है, जैवलिन थ्रो हो गया। तो इस प्रकार के ऐसे बहुत सारे चीज, वाटर स्पोर्ट्स में भी स्विमिंग हो गया, पोलो हो गया, ठीक है ना, घोड़े पे बैठ के वो मारते हैं ना, तो पोलो हो गया, तो ये सब चीजें, फिर रोविंग हो गया। और फिजिकल एक्सरसाइज के भी कुछ गेम्स होते हैं, जैसे कि इंडिया में एरोबेटिक्स बहुत होता है, मलखम, मलखम पता है ना, एक, एक ऐसा बीच में आपने देखा होगा कि मलखम में क्या होता है कि ऐसा एक रॉड रहता है, रॉड मतलब एक लकड़ी का बना हुआ है, बहुत ऊंचा रहता है, और उसमें हम जैसे इंडियंस लोग ऐसा लंगोट वगैरह पहन के उसके ऊपर चढ़ते हैं और करतब दिखाते हैं, एरोबेटिक्स दिखाते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज हो गया, जिम्नास्टिक्स हो गए, तो ये सभी चीज बहुत ज्यादा चीजें हैं जो आउटडोर गेम्स में कंसीडर किए जाते हैं और आज भी इनका वैल्यू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि यार आपको ये चीज बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों फिर बस इसी के साथ आज का ये जो वीडियो है समाप्त करता हूं और उम्मीद करता हूं कि हमारा ये पहला लेक्चर इस चैप्टर का sports and entry, sports and history, ये आपको पढ़ के काफी ज्यादा मजा आया होगा दोस्तों, क्योंकि ये चैप्टर ही बहुत मजेदार है और ऐसे चैप्टर्स जो है वो आप खुद से भी पढ़ के, यानी कि जो हम लोग पढ़ाते हैं सिर्फ उतना अगर आप सीख लोगे और कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर कर लोगे तो खुद के दम पे भी आप अपना आंसर लिख सकते हो। एग्जाम में आपको पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, इतना बेहतरीन तरीके से हम आपको पढ़ा रहे हैं और सिखा रहे हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है और ऐसे ही हम लोग और भी फटाफट से lecture video लेकर आएंगे। लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ जाऊंगा, जिसमें हम लोग बाकी के जो चीजें हैं वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो इतना ही था। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों एंड शेयर जरूर से करना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर करो एंड बताओ कि कितना इंपॉर्टेंट है यार ये चैप्टर और कितना मजेदार है। अगर सही तरीके से पढ़ाया जाए तो कितना मजेदार है और कितना जल्दी अच्छे से समझ में आ जाता है। तो फटाफट से अपने दोस्तों को शेयर कर देना, अपने रिलेटिव्स को शेयर कर देना एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.